तो हेलो दोस्तों, तो कैसे सब आप लोग? Welcome to my channel, this is Mehboob and you are watching Travel EV. आज मैं बात करने वाला हूँ जो OLA ELECTRICSCOOTER का एक्सीडेंट हुआ था, तो ट्विटर पर बहुत सारा बवाल मच गया था। ब-, तो उसके बारे में बात करने वाला हूँ, उसके बारे में कुछ क्लैरिफिकेशन देने वाला हूँ और Ola ने भी इसका जवाब दिया है, तो वो सब आपको इस, इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो वीडियो को एंड तक देखिए दोस्तों। वीडियो स्टार्ट करने से पहले से रिक्वेस्ट करता हूँ कि चैनल को सब्सक्राइब कर लो, वीडियो अच्छा लग रहा है तो लाइक कर दो, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर कर दो और कुछ भी आपको पूछना चाहिए कमेंट में पूछ सकते हो। तो चलिए वीडियो करते हैं स्टार्ट। तो यहाँ पे दो दिन पहले एक एक्सीडेंट का, अ, न्यूज़ आई थी ट्विटर पर, और जिसका एक्सीडेंट हुआ था उनके फादर ने, बलवंत सिंह उनका नाम है, उन्होंने ट्विटर पर पोस्ट करते हुए बताया था कि Ola का फॉल्ट चलते मेरे बेटे का एक्सीडेंट हो गया है। उसके सारे डिटेल्स सबसे शेयर करने वाला हूँ कि उन्होंने क्या-क्या मैसेज किया था और उसके जवाब में Ola ने क्या रिप्लाई दिया, उसका भी आपको जवाब इसमें देने वाला हूँ, उसके साथ शेयर करने वाला हूँ। यहाँ पे इनके फादर बलवंत सिंह ने मैसेज किया ट्विटर पे कि मेरे बेटे का एक्सीडेंट हो गया है 26 मार्च को, उनका लेफ़्ट हैंड फ्रैक्चर हो गया है और राइट हैंड में 16 स्टिचेस भी आ गए हैं। तो इन्होंने ट्विटर पर ट्रैक करते OLA ELECTRIC और, और भावेश अग्रवाल जी को टै-, टैग किया कि मेरे बेटे का जो है एक्सीडेंट हो गया है और आपका स्कूटर का फॉल्ट है इसमें। तो यहाँ पे और कुछ इमेज शेयर करने वाला हूँ। तो उनको गुवाहाटी से मुंबई लेके गया कि उनका, अ, हाथ बचाया जाए और 5 वायर्स उनके हाथ में लेफ़्ट हैंड में इंसर्ट करने के बाद और उनके 2 फिंगर भी डाउट ऐसे इन्होंने यहाँ पे लिखा है। तो यहाँ पे जब Ola वाले कंप्लेंट किए तो वो इंस्पेक्शन करने के बाद ऐसा कुछ फॉर्म उनको दे के चले जाते हैं। तो यहाँ पे मैं गाड़ी का भी आपको एक, अ, फ़ोटो दिखाना चाहता हूँ। तो यहाँ पे देखिए, अ, ज़्यादा डैमेज, अ, बाइक को नहीं हुआ क्योंकि वो स्किड करते हुए गाड़ी पे उनका एक्सीडेंट हुआ है और वो गिर गए हैं, तो उनका लेफ़्ट हैंड, अ, फ्रैक्चर हो गया है और राइट हैंड में उनको स्टिचेस वगैरह और उनका फिंगर का भी अभी डाउट है। तो यहाँ पे ये कंप्लेंट कर रहे हैं कि, अ, कि Ola के प्रॉब्लम के कारण मेरे बेटे का एक्सीडेंट हुआ है। तो 2 दिन से ये ट्विटर पर चल रहा था। तो इसके जवाब में जब Ola ने मैसेज किया, उन्होंने एक तो Ola में एक ऐसा फीचर्स है जिसमें हमारी गाड़ी स्टडी करते रहते हैं कि हम कैसे इसको चला रहे हैं और किस स्पीड में चला रहे हैं, टाइमिंग के साथ ये डायग्राम एक क्रिएट करता है, उनके सॉफ्टवेयर में दिखाता है। Ola के पास ही जब वो स्कैन करते हैं अपने स्कूटर से हमारा बारकोड, तो उसमें सब डिटेल्स दिखाते हैं कि हमने कैसे ड्राइविंग की है, कितना फास्ट चला है, कितना स्लो चला है। तो ये ऐसा एक डायग्राम इन्होंने क्रिएट किया है। तो जब इन्होंने आके स्कैन किया तो उनको पता चला कि एक्सीडेंट किस वजह से हुआ है तो उन्होंने ये डायग्राम शेयर करते हुए बोला है। तो यहाँ पे ऐसा इन्होंने ये शेयर किया कि ये स्टडी करते हुए स्कूटर के अंदर से जब जो जो टाइम पे उन्होंने हाइपर मोड का यूज़ किया है, फास्ट ड्राइविंग किया है और कब उन्होंने तीनों ब्रेक अप्लाई किया है, तो इसमें सब डिटेल्स अवेलेबल है, आप, आप पॉज करके पढ़ सकते हो। तो यहाँ पे जब इनका एक्सीडेंट हुआ तो उन्होंने तीनों ब्रेक एक साथ दबा, यानी कि बैक और फ्रंट का जो होता है वो ब्रेक और जो रिवर्स थ्रोटल का ब्रेक होता है वो, तो तीनों मिला के यहाँ पे ब्रेक अप्लाई करने के कारण इनका जो है एक्सीडेंट हुआ है। Ola स्कूटर में कोई फॉल्ट नहीं है, ओवर स्पीड से आपका बेटा गाड़ी चला रहा था, तो यहाँ पे इसीलिए ये कारण एक्सीडेंट हुआ है। तो Ola ने यहाँ पे इसका जवाब दिया है और उनको विश भी किया है कि स्पीड रिकवरी हो और उनका स्कूटर रिपेयर करके देने का ऐसा उन्होंने बोला है। तो यहाँ पे जब उनके फादर को ये मैसेज Ola करने के बाद फिर उन्होंने तुरंत ट्वीट करके बताया कि पे जब Ola ने बोला कि हमारी गलती नहीं है तो उन्होंने रिप्लाई करते हुए बोला कि आपने फिर फ्री रिपेयर क्यों करके दिया, टेन डेज़ मेरा स्कूटर वर्कशॉप में क्यों रख के लिया, वहाँ पे आ, सब जब फ्री रिपेयर करना था तो क्यों बोल रहा है कि हमारी गलती नहीं है, तो अगर हमारी गलती होती तो आपको चार्जेस लगाने थे स्कूटर पे। तो यहाँ पे उन्होंने रिप्लाई करके बता रहे हैं कि ऐसा क्यों, तो तो यहाँ पे किसकी गलती है पता नहीं दोस्तों। वो बोल रहे हैं कि Ola वाले बोल रहे हैं कि हमारी गलती नहीं, क्योंकि स्कूटर को हम स्टडी करते हैं, अंदर ऐसा सॉफ्टवेयर है कि स्पीड लिमिट वगैरह ये सब ट्रैक करता है। ट्रैक करने के बाद आपको ये शो कर रहा हूँ डायग्राम में कि हमारी गलती नहीं थी। तो यहाँ पे जो जो जिसका एक्सीडेंट हुआ है उनके फादर बोल रहे हैं कि Ola की गलती है। तो यहाँ पे किसकी गलती है समझ में नहीं आ रहा, बट ये वाला है Ola अपने ऊपर नहीं ले रहा है कि हमारी गलती नहीं थी, लेकिन उनको फ्री में रिपेयर करके भी दिया गया है, ऐसा इनके फादर का क्लेम है। और 10 दिन वर्कशॉप में रख रख के भी आ, दिया है और इसका कुछ रिसिप्ट वगैरह उन्होंने नहीं दिया है क्योंकि ये सब फ्री में उनका रिपेयर हुआ है। तो यहाँ पे मैं आपको एक बात पूछना था चाहता हूँ Ola के मेरे तरफ से, कस्टमर की तरफ से Ola को, यहाँ पे आपका गलती नहीं था तो आपने ट्रैक करके Ola का जो स्टडी करके सॉफ्टवेयर उसके अंदर का जो डायग्राम दिखाया है, जो पूना इंसिडेंट हुआ था तो उसका अभी तक डायग्राम क्यों नहीं आया, वो किसकी गलती से हुआ है, Ola की गलती से हुआ है कि कस्टमर की गलती से हुआ है, अभी तक क्लेरिफाई क्यों नहीं किया आपने। यहाँ पे अगर आपका गलती नहीं हुआ तो आप क्लेरिफाई करोगे, अगर आपका गलती रहेगा तो आप कुछ भी क्लेरिफाई नहीं करोगे तो ऐसा नहीं चलेगा। तो यहाँ पे हमें पूना का भी जो फायर लगा, आग लगा था गाड़ी को, उसका भी हमको डायग्राम बताओ कि किसका गलती है, आपका गलती है या कस्टमर गलती है। तो इस वीडियो में बस यही था दोस्तों, जिनका एक्सीडेंट हुआ है उनके लिए मैं प्रे करता हूँ कि जल्द से जल्द रिकवरी उन्हों उनका रिकवरी हो जाए। और अगर वो बोल रहे हैं कि स्पीड लिमिट होगा तो मैं सबसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि स्पीड मत चलाइए, नॉर्मल मोड पे ही चला रहे, हाइपर मोड बहुत डेंजर है। मैं मैंने पे हाईवे पे 113 117 किलोमीटर चलाया था, स्टेबल नहीं रहता है, जैसे आप फुल स्पीड में चलाते हो तो स्टेबल नहीं रहता है गाड़ी। तो प्लीज़ रिक्वेस्ट करता हूँ कि अपनी जान अपने हाथों मत खोइए, बस नॉर्मल स्पीड में चलाते रहिए। बस इस वीडियो में यही था दोस्तों, मिलता हूँ आपको अगली वीडियो में। Till then take care, bye.